अब प्रीति के तीन चीजें देखो प्रीति मतलब प्रेम एक तो आपने पहले पड़ा इंद्रियों के विशयों से भी हमको क्या है प्रेम तो यह भी प्रीति का एक क्या है विशे दूसरा एक विशे क्या है पता है असक्ति ही अनभिश्वंगह ये भी किसका दोश है प्रीति का वो आसक्ति के बड़ा सुंदर अर्च किया है असक्ति ही सक्ति ही वो शब्द कैसे बना सक्ति ही जुड़ जाना इस जुड़ जाने को क्या बोलते हैं आसक्ति जब और अच्छी प्रकार से जुड़ गया आसमंतात सक्ति ही तब आपने उसका क्या नाम दे दिया आसक्ति लेकिन सक्ति मूल धातु है उसका आर्थ है जुड़ना कैसे चुझा ज़ड़ा देखो हुआ ये कि कोई चीज उसको अच्छी लगने लगी ज़्याद लेवल देखना इन दो कि अलग अलग लेवल देखेगा असक्ती और अनभिश्रूंगह अंतर है दोनों में एक चीज आपको देखते देखते अच्छी लगने लगी इसको क्या बुल से बोले संग निमितेश हूं इसके जब कॉंटैक्ट में आया तो प्रेम इसे ही बढ़ता है किसी मैं यह व्यक्ति की बात नहीं कह रहा हूं ध्यान लखना व्यक्ति तो है वस्तू व्यक्ति सामान पदार्थ सब अब मुझे उस विशय से क्या होने लगा प्रीती हो गई प्र पसंद आने लेगे इसको क्या बोलेंगे इसको गुड को क्या बोलेंगे आ सक्ति अच्छा अब इससे आगे और चला गया जरा देखो अनभी श्वंगह एक है सिर्फ प्रीती और एक हो गई विशेश प्रीती एक हो गई आ सक्ति की सक्ति और एक कैसी हो गई विशेश सक्त विशेश सक्ति का लक्षन क्या है? अब ये हो गया कि ये चीज नहीं मिली तो मेरा जीवन वियर्थ है चालू कहां से हुआ था? सक्ति ही अब क्या हो गई? विशेश सक्ति अब किसको इसने आत्म रूप से मान लिया? जब ये सुखी तो मैं भी सुखी और जब ये दुखी तो मैं भी दुखी इसका मतलब ये क्या हो गया आपको? आ सकती नहीं? आप इस गुड़ को क्या बोलेंगे? किसी के इसमें इतना हो जाना कि उसको लगा कि मैं ही क्या हो गया आप समाप्त हो गया इसी को आप कह लेते है राग अब अपना अस्तित्व उस विशे से इतना जुड़ दिया आपने कि स्वयम का अस्तित्व रही नहीं गया अब किसे जुड़ गए उस स्वस्थों से बोले ये कहां कहां होता है बोले इसके तीन ही एरिया है कौन से तीन ही एरिया है पुत्र तीन कभ़ी देखता हूं की पढ़ाई एक्जाम बच्च का होता पढ़ता माबाब है उतना राद बर देखो आप समझ भी नहीं तो पहले भी पढ़ चुकिए फिर से पढ़ना पढ़ रहा है इरिया है आपके जो वीक एरिया है किसके आनेविश्वंगा के पहला एरिया पुत्र जहां आपने अपना आनंद छोड़ कर अपनी सब चीजें छोड़ कर उसके रंग में रंगे और जब उसको जरूरत नहीं थी उसने आपको क्या देखा दिया बाहर जाईए एक सीमा से ज़्यादा किसी को अपनी परसनल बाउंटरी में आने की अनुमती नहीं देनी चाहिए बले ही वो क्या हो पुत्र ही क्यों नहीं पुत्र दूसरा दार दार मतलब स्त्री इतना ममत्त बहाव जागरत कर लिया कि ये मरी तो मैं मरा जिसको हुआ तो मेरे को भी हो गया इतना वैसा आसकती का भाव तब आपको रोगी को ठीक क्या करोगे आप तो खुदी रोगी हो गये कि दूसरा एरिया है जहां व्यक्ति किस तले परी एरिया है तीसरा ग्रह व्यक्ति का घर ये भी व्यक्ति को नहीं छोड़ता है यदि इसको कुछ हो गया तो हमारी भी जान क्या हो गई चलिए इच्छोज अटेच्मेंट होए बहला है लेकिन अपनी एक सीमा में होए कि मैं तो आपको सिर्फ एक दृष्टानती ही दे सकता हूं किसी भक्त ने बोला कि हमको एक आश्रम बनाने में इतना अटेच्मेंट हो जाता एक घर बनाने में तो आप तो इतने आश्रम बनाते हैं गुरूज पूला था इतने आश्रम बनवाए आप देश वीदेश में तो आपका कितना attachment होगा तो और अच्छा आपको सबसे आश्रम कौन सा लगता है उले सिद्धबाडी पाड़ों के बीच में भे उससे में उन्होंने एक statement दिया था हूं जो थे उन्होंने देखा होगा कि यदि यहां पर सिद्धबाडी में blast भी कर दो पूरा hall आश्रम मेरे आनन्द की एक लकीर में अंतर नहीं पड़ सकता यह कोई कह सकता है होने की बात तो लग है ज़र कहकर देखुआ यह तभी है वही विक्ति जो अंदर से क्या है पता है पूरी तरह से असंग है वही यह कह सकता है सामाने विक्ति नहीं कह सकता ज्यान लगना यहां यह नहीं क वो लक्षी ही क्या हो गया साधन कभी साध्य न बन जाए इसको याद रखें जो पात्य है उक लक्ष तो नहीं हो सकता आध इस्ति आप टिफिन लेकर यात्रा करने करें टिफिन लक्ष नहीं हो सकता इन तो सिर्फ पाथे हैं ये सब तो साधन हैं आपको जोडने के उसे लेकिन हमने इसी को क्या बना लिया तो तो आपके लाइफ आगे क्या हो जाएगी मिजरेबल होगी संबंद एक सीमा तक होवे कि हमारे लक्ष में क्या बने वो विरोधी न बने तो सब चीजें क्या हैं अच्छी हैं जहां लक्ष विरोधी को ही बन गया इतना कमफर्ट इतनी सब चीजें लक्षिरी हो गई कि हमको लक्ष ही क्या हो गए हम बोल गए तो फिर ये सब मिला क्यूं था आपको ये गड़ गड़ झाल